एक बार की बात है जब मारकंडे डिशी एक नदी के किनारे तपस्या कर रहे थे कि रिशीयों में श्रेश्ट है मारकंडे हैं मैं आपकी तपस्या से प्रसंद हुआ आखे खोलो कि रिशीयों में श्रेश्ट प्रसंद अवड़ थे खोलो आपके चर्णों मेरा शत्षत प्रणाम आज आपके दर्शनों से मैं धन्य हो गया प्रभू हम आपकी भक्ति एवं साधना से प्रसन्न हुए भक्तमारकंडे बोलो क्या वर चाहिए ए नात आज आपका मुझे दर्शन हुआ यही मेरे लिए सबसे बड़ा वर है किन्तु फिर भी ए प्रभू जिस माया से संपून जगत मोहित हो रहा है उस माया को देखने की मेरे दिल में प्रभल इच्छा है किन्तु ये भी विंती है कि आप मुझे अपने चड़नों से कभी अलग ना करें कि ये कैसी इच्छा कर रहे हैं मारकंडे जी ये माया देखने योग्य नहीं होती इससे आप बहुत दुखी हो जाओगे स्वयम को भूल जाओगे ये भगवन जब आपके चड़नों में रहूंगा तो मुझे किसी भी परकार की चिंता करने की अवशक्ता नहीं है आप तो मुझे माया से निकाल ही लेंगे प्रभू ठीक है रिशिवर आपके इस हट के कारण हम आपकी ये इच्छा पूरी कर देते हैं आप माया देखने के लिए तयार हो जाईए किन्तु भगवन मैंने तो आपका पूजन किया ही नहीं आप एक पल रुके मैं अभी चंडन घिसकर आपका पूजन करता हूं करता है बच्चाओ बच्चाओ और इस प्रकार नरायन भगवान की माया से मोहित होकर मारकंडे जी स्वायम को एक इस्त्री के रूप में नर्दी में बहते हुए देखने लगे पच्चाओ बच्चाओ होँएट थ। हो जी स्वाल में बच्चाओ बनान मेंद से चचर सूंवाने थे थे से प्लीट को बने है से अ Almost झाल झाल तुम कौन हो और तुम्हारी ये दशा कैसे हुई तुम नदी में कैसे गिरी कहीं तुम्हें किसी ने धकेल तो नहीं दिया इसी हाथ से पहले यहां कभी भी देखा नहीं ना जाने कौन है और कहां से आई है कुछ कहती क्यों नहीं कौन हो तुम्हारा गाओं कौन सा है किस परिवार से हो मुझे कुछ ही याद नहीं कि मैं कौन हूं मुझे यह भी नहीं पता कि मैं कहां से आई हूं और मेरा घर कहां है ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम्हें अपने बारे में कुछ भी नहीं पता मैं सच कह रही हूं मुझे नहीं पता कि मैं कौन हूं कहां से आई है किस परिवार या किस काव की है मुझे भरोसा किजिए कहीं तुम किसी दुलघटना का शिकार तो नहीं हुई हो सकता है लेकिन बुझे वो भी याद नहीं ओ तो फिर आप कहां जाओगी तुम जहां मेरा भाग के लिए जाएगा मुझे तो कोई ठाव ठीकाना भी नहीं पता लगता है पर मात्मा ने इसे मेरे लिए बेजा है यदि ये मेरे साथ विवाह करने के लिए रागी हो जाए तो मेरा भागी ही खुल जाए अगर तुम बुरा न मानो तो एक बात मैं कहना चाहता हूं क्या तुम मुझे विवाह करना पसंद करोगी ये आगई देखने में तो तयानत और सचन मालूप पड़ता है और मेरे पास की कोई रास्ता नहीं है इसलिए इसे परबागवा की उच्छा मानकर स्विकार कर लोना ही उच्छे थे हुआ करना पास के लिव थे कर लो. झाल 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 किन्तु जब एक एक करके दोनों के चार बच्ची हो गए तब उनके जीवन में अनेक परकार की परिशानिया आने लगी जिसके कारण दोनों में आये दिन जगड़ा होने लगा और एक दिन जगड़ा इतना बढ़ झाल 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 मारकंडे जी तो थोड़ी सी माया में ही डूब गए। अब उन्हें माया के अंदर जाकर पहचान कराने होगी तभी उनकी माया देखने की इच्छा पूरी हो पाएगी सादू को भी इसी सादू को भी इसी समय आना था अब क्या करो पहले से भीक्षा देखकर विदा करना होगा लीजी और चाहिए। किन्तु देवी हमारा नियम है कि हम कथा सुनाए बिना भिक्षा ग्रहन नहीं करते हैं। इसलिए आपको मुझसे मारकंडे रिशी की कथा सुननी होगी। देखिए इतना समय नहीं है मेरे पास। कृपा करके आप जाए। किन्तु देवी यदि आप कथा नहीं सुनेगी तो मैं अपने नियम के अनुसार भुखा रह जाऊंगा। और कथा सुनेगी तो आपको भी पुण्यलाब होगा। और आपका दुख दूर हो जाएगा। ठीक है। आईए और कथा सुनाईए। आईए। आईए देवी। बहुत समय पहले की बात है। मारकंडे नाम के एक रिशी थे जिन्होंने लंबे समय तक घोर तपस्या की। इसके फल सुरू भगवा नारायन ने प्रसन्न होकर उन्हें दर्शन दिया। और उनसे वर मांगने को कहा। तब उन्होंने कहा कि मुझे माया का सुरूप दिखाई है। किन्तु अपने चरणों से भी दूर न करे। तब मारकंडे जी नारायन भगवान का पूजन करने के लिए चंदन घिसने लगे। इतने में नारायन भगवान ने उन पर माया का आवरन डाल दिया। वे स्वयम को एक स्त्री के रूप में नदी में बहते हुए देखने लगे। और फिर एक धोबी से उनका विवाह हो गया। यह तो मेरी ही कहानों सुना रहे हैं। और जब वो माया से दुखी हो गई। तब स्वयम नारायन भगवान उन्हें माया से निकानने। साधू का रूप धारन करक्या है। ए प्रभू जिस माया से संपून जगत मोहित हो रहा है। उस माया को देखने की मेरे दिल में प्रवल इच्छा है। ये माया देखने योगे नहीं होती। इससे आप बहुत दुखी हो जाओगे। जिस माया को हटे सहिते की देखन की चाह। मेला उसी से कश्ट भी और पाई मुक्त की राह। मार कंडे जी को हुआ निजगनती का भान। जाना भीक्षुक है स्वयमश्री नारायन भगवान। नारायन भगवान। मुझे इस माया से दिखा लिए। मुझे पहचान हो गई है कि मैं ही मार कंडे रिशी हूं। और आप नारायन भगवान है। मेरी ही बतिमारी गई थी कि मैंने माया देखने की हट की। अब खृपा कर मुझे। इस माया से मुक्त कर दीजिए प्रभू। मुक्त कर दीजिए। कहो रिशीवर क्या माया देखने की और इच्छा है। नहीं प्रभू। आज के बाद मैं कभी भी माया देखने की इच्छा मेही करूंगा। कर दो कर दो कर दो कर दो आज कर दो घ्राइग आज कर दो झाल झाल